आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे कि कल निफ्टी और बैंक निफ्टी में कहाँ ट्रेंड दिख सकता है, जैकपॉट कॉल कहाँ लग सकते हैं, कॉल या पुट के तरफ कहाँ एक बड़े लेवल्स आपको मिलेंगे, एफआईज की एक्टिविटी क्या रही है और इस समय अडानी को लेकर के क्या न्यूज़ ट्रेंड हो रहा है। इस एपिसोड को आगे बढ़ाएं इससे पहले I hope कि आपने TELEGRAM को ज्वाइन कर लिया है, क्योंकि सारे अपडेट्स आपको TELEGRAM से ही मिलने हैं। और इस एपिसोड को अगर आप ब्रीफ समझना चाहते हैं तो मार्केट साइंटिस्ट के चैनल को श्योरली फॉलो करें, जहां ब्रीफली आप इसके एनालिसिस को इजीली समझ पाएंगे। हमने देखा कि ओवरऑल कॉल्स और पुट के अंदर देखें तो जो एफआई है वो ओवरऑल देखें तो आपको बुलिश पोजीशन में दिख रहा है। यहाँ देखेंगे इंडेक्स फ्यूचर में बाइंग और कैश में काफ़ी लंबे समय के बाद आज एफआई ने डीआई से ज़्यादा बाइंग करा है। आज हमने देखा कि अगर ओवरऑल बैंक निफ्टी के डाटा को देखें तो पीसीआर 0.5 है और 40,500 एक मेजर सपोर्ट दिख रहा है। और वहीं रेजिस्टेंस देखें तो 41,000, यानी जो टोटल जोन बन रहा है 39,900 से लेकर के 41,400 का जोन बनते दिख रहा है। यानी कल एक्सपायरी पे वोलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा आपको दिख सकता है। आज हमने देखा स्विस क्रेडिट के तरफ से अडानी बॉन्ड के एक्सेप्टेबिलिटी को क्वेश्चन मार्क करा गया, कहा गया कि ये एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा लोन के लिए। उसके बाद मार्केट में काफ़ी ट्रेंड देखने को मिला। हालांकि ट्रेंड कॉल के तरफ भी अपने को देखने को मिला और पुट के तरफ भी देखने को मिला। डिपेंड करा कि आपने क्या लिया है, वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। कल देखेंगे तो मार्केट का जो एक ट्रेंड बना है सपोर्ट और रेजिस्टेंस वो काफ़ी बड़ा दिख रहा है। तो मेरा मानना है अगर 41,500 के ऊपर मार्केट सस्टेन करता है तो कॉल के लिए बाय ऑन डिप्स का अपॉर्चुनिटी लेंगे, क्योंकि 41,400 एक मेजर सपोर्ट है। इसके बाद 42,000 तक के लेवल्स दिख सकते हैं। सॉरी, 41,500 एक मेजर रेजिस्टेंस है, यानी इसके ऊपर सस्टेन करता है तो बाय ऑन डिप्स और कॉल के लिए जाएंगे। और अगर 41,400 को ब्रेकडाउन करता है तो एक शार्प पुट की तरफ अपॉर्चुनिटी दिख सकता है। कॉल वाले के लिए कहां कहां अपॉर्चुनिटी दिखेगा? पहला अपॉर्चुनिटी 41,500 के ऊपर, दूसरा अगर नीचे की तरफ आता है तो नीचे की तरफ अगर देख, सॉरी मैं 41,400 कह रहा हूं, यहां देखेंगे इस समय मार्केट 40,500 के आसपास का है। तो पहला अपॉर्चुनिटी 40,500 के आसपास, नीचे आकर के मार्केट कहीं ट्रेड करता है तो 40,000 के आसपास वेट करेंगे प्राइस एक्शन का, और ऊपर एक 40,700 के आसपास। ये तीन जोन मल्टीबैगर पॉइंट्स के लिए दिख रहे हैं। अगर वहीं पुट के लिए बात करें तो 41,400 एक मेजर पुट के लिए जैकपॉट पॉइंट यहां से दिख सकता है। दूसरा देखें तो 41,100 के आसपास का पोजीशन और तीसरा 41,750 के आसपास। ये तीन जोन को ध्यान रखेंगे जहां काफी स्मॉल एसएल के साथ लंबे टारगेट लिए जा सकते हैं। इसके साथ ही अगर आगे निफ्टी को देखें तो निफ्टी में 17,600 सपोर्ट और रेजिस्टेंस 17,800, तो निफ्टी के अंदर भी वॉलेटिलिटी काफ़ी दिख सकता है। जिस प्रकार से आज हमने देखा 17,900 एक मेजर रेजिस्टेंस बन रहा है और 17,600 सपोर्ट दिख रहा है, क्योंकि मार्केट नीचे तो आया लेकिन ये नीचे से अगेन देखेंगे तो 600 के आसपास का क्लोजिंग रहा है। तो ध्यान रखेंगे अगर 17,600 के आसपास अगर मार्केट सस्टेन करे तो बाय ऑन डिप्स में कॉल के लिए जाएंगे और 17,580 के नीचे आता है तो फिर पुट के लिए आएंगे। ये दो लेवल हैं जहां पुट और कॉल के लिए बाय ऑन डिप्स का अपॉर्चुनिटी को लेंगे। 17,600 के नीचे आता है तो 17,500 का पहला टारगेट और 17,380 का दूसरा टारगेट दिखेगा। वहीं अगर कॉल के लिए करें तो पहला 17,480 500 के आसपास अगर रहता है तो 17,600 तक के लेवल दिखेंगे और इसको सस्टेन करता है तो 17,750 और 800 तक के लेवल्स भी दिख सकते हैं।